ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ वनडे सीरीज के लिए भारतीय टीम का ऐलान। अश्विन की वापसी। India versus Australia one day series के लिए इंडिया स्क्वाड घोषित हो चुका है। भारत और ऑस्ट्रेलिया दोनों टीमों के लिए ये सीरीज विश्व कप की तैयारियों के लिहाज से अहम है। दोनों टीमें इस सीरीज में अपनी तैयारियों को अंतिम रूप देना चाहेंगी। ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ शुरुआती दो वनडे में राहुल कप्तान होंगे। भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच तीन मैच की वनडे सीरीज के लिए टीम इंडिया का ऐलान हो चुका है। मुख्य चयनकर्ता अजीत अगरकर ने शुरुआती दो वनडे मुकाबलों के लिए अलग टीम चुनी है, जबकि तीसरे वनडे के लिए चुनी गई टीम में उन्हीं खिलाड़ियों को मौका दिया गया है जो विश्व कप की टीम में हैं। हालांकि रविचंद्रन अश्विन तीनों वनडे मैचों के लिए टीम का हिस्सा हैं। वह लंबे समय बाद वनडे टीम में वापस लौटे हैं। उन्होंने आखिरी वनडे मैच जनवरी 2022 में खेला था। जून 2017 में भारतीय वनडे टीम से बाहर होने के बाद अश्विन ने पिछले छह साल में सिर्फ दो वनडे मैच खेले हैं। अक्षर पटेल तीसरे वनडे के लिए टीम में हैं, लेकिन उनकी फिटनेस संदेह के घेरे में बनी हुई है। अगर वह फिट नहीं होते हैं तो अश्विन या वॉशिंगटन सुंदर को विश्व कप टीम में मौका मिल सकता है। ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ सीरीज के लिए भारतीय टीम शुरुआती दो वनडे मैच के स्क्वाड। लोकेश राहुल कप्तान, विकेटकीपर शुभमन गिल, ऋतुराज गायकवाड़, श्रेयस अय्यर, ईशान किशन, सूर्यकुमार यादव, रविंद्र जडेजा उपकप्तान शार्दुल ठाकुर, जसप्रीत बुमराह, मोहम्मद सिराज, मोहम्मद शमी, तिलक वर्मा, प्रसिद्ध कृष्णा, रविचंद्रन अश्विन, वाशिंगटन सुंदर। तीसरे मैच के लिए Rohit Sharma कप्तान, शुभमन गिल, श्रेयस अय्यर, लोकेश राहुल विकेटकीपर, ईशान किशन, सूर्यकुमार यादव, रविंद्र जडेजा, शार्दुल ठाकुर, जसप्रीत बुमराह, मोहम्मद सिराज, मोहम्मद शमी, हार्दिक पांड्या उपकप्तान, Virat Kohli, कुलदीप यादव, अक्षर पटेल, रविचंद्रन अश्विन, वॉशिंगटन सुंदर। ये सीरीज दोनों टीमों के लिए वनडे विश्व कप की तैयारी के लिहाज से बेहद अहम है। दोनों टीमें इस सीरीज में विश्व कप के लिए अपनी तैयारियों को अंतिम रूप देना चाहेंगी। इस सीरीज का पहला मुकाबला 22 सितंबर को मोहाली में होगा। वहीं दूसरा मैच 24 सितंबर को इंदौर और तीसरा मैच 27 सितंबर को राजकोट में होगा। इसके बाद यही दोनों टीमें विश्व कप में भी 8 अक्टूबर को आमने सामने होंगी। वनडे विश्व कप 2023 में भारत और ऑस्ट्रेलिया एक दूसरे के खिलाफ मुकाबले से अपने अभियान की शुरुआत करेंगे। इस सीरीज के लिए ऑस्ट्रेलियाई टीम का ऐलान पहले ही हो चुका है। ऑस्ट्रेलियाई टीम में सीनियर खिलाड़ियों की वापसी हुई है। नियमित कप्तान Pat Cummins, Steve Smith, Mitchell Starc और ग्लेन मैक्सवेल को चुना गया है। कमिंस, स्मिथ, स्टॉक और मैक्सवेल चोट के कारण दक्षिण अफ्रीका के खिलाफ सीरीज में नहीं खेल पाए थे। 18 सदस्यीय टीम में चोटिल ट्रेविस हेड को नहीं शामिल किया गया है। ट्रेविस हेड की जगह लेने वाले मानस लाबुशेन को टीम में रखा गया है। भारत के खिलाफ वनडे सीरीज के लिए ऑस्ट्रेलिया की टीम स्क्वाड। पैट कमिंस कप्तान, Sean Abbott, Alex Carey, Nathan Ellis, Cameron Green, Josh Hazlewood, Josh Inglis, Spencer Johnson, Marnus Labuschagne, Mitchell Marsh, Glenn Maxwell, Tanveer Sangha, Matt Short, Steve Smith, Mitchell Starc, Marcus Stoinis, David Warner, Adam Zampa.